हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू स्किल बस, अगर आप एक स्टुडेंट और ये वरकिंग प्रोफेशनल हो, बहुत बार आप ये सोचते हो गया और ऐसे कोई वेज है क्या, जिससे हम कोई एक्स्ट्रा पार्ट टाइम मनी अर्न कर पाएं, बहुत बार हमारे पास वीकेंड्स मे जिससे आप अपनी पैसिव इंकम एक्स्ट्रा मनी अर्न कर सकते हो, तो सबसे पहला और सबसे पॉपलर तरीका है इंटर्शिप्स और लाइफ प्रोजेक्ट, अगर हम जॉब भी कर रहे हैं, या फिर हम कॉलेज में हैं, तो बहुत सारी कंपनीज में ऐसा होता है कि कंपनी हैं, उनकी जो रिक्वार्मेंट है उनको फुल फिल कर सकते हो, बहुत बार ऐसा होता है कि काफी सारी कंपनीज को ग्राफिक डिजाइनर्स चाहिए जो डिजाइन्स बना के देते, तो आप जॉप के बाद एक्स्टा डिजाइन्स बना सकते हो, कहीं पर लोगों मेक popular way है जिससे आप एक passive source of income डेवलब कर सकते हो देको दो sources of income होते है एक्टिव and passive active वो होता है जिसमें आप जब तक काम कर रहे हो आपको पैसा मिलता है और passive वो होता है कि आपने एक ऐसा asset बना दिया जिससे automatically money earn होने लगता है तो यहां पर ब्लॉग राइटिंग में क्या कर सकते हो आपको अपनी नीश पिक कर सकते हो बही बहुत सारी ऐसी वेबसाइट है वर्टप्रेस पे जहां पर पूरा का पूरा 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 प्रॉपर ब्लॉग चला सकते हो जब आप अच्छा इवलप हो जाए तो आपकी ओडियंस डेवलप होगी नए लोग आपके ब्लॉग को रीट करेंगे, बहुत बार ये question लिकल के आता है, सब हम ब्लॉग लिखना तो चाहते हैं, लेकिन उसको popular कैसे करें, तो उसके लिए simple सा funda है, original content लिखो, original content जितना ज़्यादा लिखोगे, Google उतना ज़्यादा promote करेगा, second important चीज़ है, keywords को समझो, बहुत गूगल की भी आपने देखा होगा, Google keywords पर आप सर्च कर सकते हो, कौन-कौन से ऐसे keywords है, जिसको लोग ज़्यादा सर्च कर रहे हैं, उसके उपर आप content लिखोगे, तो Google आपके content को promote करेगा, article को promote करेगा, ज़्यादा audience तक आपके जो blog से वो पहुँच पाएंगे, इ जब भी कोई इंसान, कोई भी person उस एड के साथ interact करेगा, चाहे वो देखें उस पर click करें, तो आपको उसके लिए पैसे मिलते रहेंगे, तो कोई पुराने blog पे भी अगर लोग read कर रहे हैं, और उस पर add आ रहे हैं, तो भी आप उस पर passive money earn कर सकते हैं, तो बहुत ही कर सकते हैं, थर्ड स्टेप मेंने सामने है, फ्रीलैंसिंग, आज कीड में बहुत पॉपुलर है, काफी सारे लोग फ्रीलैंसिंग टाइप की जॉप्स करते हैं, जैसे आप एक college student हो या फिर आप working professional हो, बट आपको एक्टर टाइम में तो आप फ्रीलैंस, मतलब प्रोजेक .com हो गया, ट्रूलांसर हो गया, तो ऐसी बहुत सारी वेबसाइट हैं, जहाँ पर आपको फ्रीलैंसिंग के काम मिल सकते हैं, तो वहाँ पर जाके आपको चेक आउट करना है, जो भी आपके skill है, उसके according of freelancing काम कर सकते हैं, बहुत सारे यसे लोग होते हैं, जिनका आपके skill होती है, कोई animated videos बना सकता है, कोई creatives बना सकता है, कोई अच्छे designs बना सकता है, accounts की services होती है, कोई-कोई बच्चा मैंने देखा है, social media marketing बहुत अच्ची कर देता है, किसी का website पूरा manage कर सकते हो, website को design कर सकते हो, तो ऐसी कुछ freelancing job लेने आप लिखी भी है, जैसे writing and editing हो गया, graphic design हो गया, आप किसी के excel data को manage कर सकते हो, आप content लिखते हो, तो किसी company के लिए, freelancing basis पे blocks लिख सकते हो, हर block पे चार्ज कर सकते हो, किसी का आप sales manage कर सकते हो, उनको virtual assistants ये वो provide कर सकते हो, तो बहुत सारी easy freelancing jobs होती है, जहां पर आपको अच्छा amount भी मिलता है, और आप आपका experience है, आपकी learning है, वो भी improve होती रहती है, अब बहुत बार ये question आता है, son मेरे पास तो कोई skill अपनी develop करो, आप कोई भी skill ऐसी सीखो, जहां पर आपका interest है, उस skill को सीखने के बाद, आप clients को approach करो, companies को approach करो, आपको projects आएंगे, जब आप एक दो project अच्छे कर लोगे, तो फिर आप further branch के बाद जाओगे, तो उनके सामने एक trust होगा, कि अब आपने उस company के साथ काम किया, इस कामला आपका काम अच्छा होगा, तो automatically आपका एक network बनेगा, जिसके थुरू आप एक अच्छा amount earn कर पाऊगे, तो अगर आपको skill सीखनी है, नीचे मैंने description में link भी द condition कर सकते हो, जब भी कोई course enroll करो, code use कर लेना upgrade, ताकि आपको amazing discount उन course पे मिल पाएं, तो जाके आप description में demo lectures, course curriculum चेक आउट कर सकते हो, then fourth way हमारे सामने है affiliate marketing, affiliate marketing का मतलब क्या होता है, कि आपका खुद का कोई product या service नहीं है, बट किसी brand का product या service आप promote कर रहे हो, तो affiliate marketing काफी ज generate कर सकते हैं, आप affiliate marketing काम कैसे करता है, जैसे अगर आप amazon देखोगे, amazon का पूरगवरा affiliate model होता है, flip card का पूरगवरा affiliate model है, इसके आप बहुत सारे education institutes होते हैं, colleges होते हैं, brands होते हैं, nike company आपने देखा हो, उसका पूरगवरा affiliate काम करता है, तो इसमें basically functioning कैसे चलती है, मालो आ आपकी कोई ऐसी social media presence है, जहाँ पर आपके followers है, वो YouTube पे हो, Instagram पे हो, college में आपकी society में हो, जहाँ पर काफी सारे लोग आपको जानते हैं, या फिर आपकी नहीं group से connected हो, या आपका खुद का Facebook group है, इस तरह से जहाँ पर भी आपकी audience है, जहाँ पर आप लोगों से reach out कर सकते ह हो, जब आपको पता है कि मेरे पास एक audience है, तो आपकी या किसी भी brand के affiliate बन सकते हो, जैसे आप affiliate बनते हो, तो उस brand के जितने भी products हैं, आपके पास उनका एक unique link generate हो जाता है, और उस link को जब आप share करते हो अपनी audience में, और अगर आपकी audience उन link से कुछ purchase करती है, कोई course लेती ह तो आपको एक commission उस पे earn होता रहता है, तो इस तरह से affiliate marketing से भी आप अच्छा amount earn कर सकते हो, अगर आपका अभी कोई social media presence नहीं है, तो आप अपना blog लिखके YouTube channel चला के, Instagram चला के, अपने followers को gain कर सकते हो, उसके बाद आप Amazon के flip card के बड़े level पे, या फिर आप product specific, जैसे NICA हो गय या किसी coaching institute के आप affiliate बन सकते हो, इसके बाद अगर मैं fifth way की बात करूँ, वह है online tutoring, आज की rate में आपको पता है, पूरी दुनिया online move हो रही है, तो online coaching से भी आप एक अच्छा amount earn कर सकते हो, मैंने देखा है, बहुत सारे से students होते हैं, professional होते हैं, जिनके पास एक ऐसी skill होती है, जिसमें वो expert होते हैं, तो उस skill को आप दूसरों को deliver कर सकते हो, और वो skills जरुई नहीं education related हो, हो सकता है, आपको कोई subject अच्छे से आता हो, आपको math अच्छा आता है, या फिर आपको aptitude अच्छा आता है, आप वो लोगों को सिखा सकते हो, और else काफी सारे ऐसे लोग होते है तो different skills में बहुत expert होते हैं, जैसे मालों आपको को instrument play करना आता है, आपको guitar play करना आता है, आपने singing सीखावा, आप लोगों को singing सिखा सकते हो, या फिर आपको cooking बहुत अच्छी आती है, आप लोगों को different recipes सिखा सकते हो, तो आप online tutoring में जा सकते हो, जहाँ पर आज की rate में एक बहुत ही booming sector है, और अच्छा amount आप यहाँ पर earn कर सकते हो, अब online tutoring के भी 2-3 तरीके हैं, या तो आप अपनी live classes run कर सकते हो, online घर बैठके, आपको आपके students आएंगे, आपके जो network है, वहाँ से लोग आएंगे, वो आपसे सीखेंगे, secondary recorded, आप अपने पूरे courses को recorded बना सकते हो बहुत ही interactive तरीकी सा one time record कर दो, और फिर उसको time to time update करते रहो, और अपनी audience के पास share करो, काफी सारे ऐसे लोग आते हैं, जो कहते हैं, सरम courses दो बना लेंगे, अब इससे related website कैसे बनाएं, तो उसके लिए भी आपके सामने आज के दिन में, बड़े-बड़े LMS platform है, जिसको ब amount earn कर सकते हैं, और ये तरीका भी आपको part time income में help करेगा, तो I hope आपको ये वीडियो बहुत interesting लगे होगी, कुछ नया आपने हैं सीखा होगा, अगर आप चाहते हो, कि मैं और भी part time ways discuss करूँ जिससे आप money earn कर सकते हैं, और detail में इनके उपर वीडियो बताऊं, तो नीचे comment म मुझे बता देना, मैं आपको उनके उपर वीडियो बनाके provide कर दूँगा, so channel को subscribe कर लेना, ताकि ऐसे useful वीडियो आपको मिलती रहें, so thank you so much, take care, good luck.